आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज़बरदस्त मटन keema paratha की रेसिपी, जिसे आप खा के खुश हो जाएंगे क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी से बनते हैं। तो आप इस बकरीद अपने फैमिली मेंबर्स के लिए ये ज़रूर बनाइएगा, उन्हें ये बहुत पसंद आएंगे। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पराठे के लिए मैदे के आटे को गूंद लेते हैं। एक बाउल में डालेंगे दो सौ ग्राम मैदे का आटा, एक चौथाई टीस्पून नमक, एक चौथाई टीस्पून चीनी, दो टीस्पून के बराबर कुकिंग ऑयल डाल के हमें इसे इस तरह से मिक्स कर लेना है। गुनगुने पानी से मैदे के आटे को अच्छे से गूंद लेना है इस तरह से, और इसे हम कवर करके साइड में रख लेंगे। अब हम मैदे के आटे की स्लरी बनाएंगे। उसके लिए हमें चाहिए होगा तीन टीस्पून मैदे का आटा और तीन से चार टीस्पून कुकिंग ऑयल, और इसे भी मिक्स करके साइड में रख लेंगे। नेक्स्ट हम चलते हैं पराठे की स्टफिंग बनाने के प्रोसेस में। कुकिंग पैन को गर्म कर लेंगे और उसमें डालेंगे तीन से चार टेबलस्पून के बराबर कुकिंग ऑयल और दो मीडियम साइज प्याज चॉप करे हुए ऐड कर लेंगे। अब हमें प्याज को जल्दी सॉफ्ट करने के लिए एक टेबलस्पून नमक को डाल के इसे हम सौते कर लेना है। फिर हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी सौते कर लेंगे। जब प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे मिन्स करा हुआ मटन दो सौ ग्राम और मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून जीरा पाउडर डाल के मिक्स कर लेंगे। और फिर एक चौथाई कप दही का ऐड करके इसे भी मिक्स कर लेना है। और चॉप करी हुई हरी मिर्च तीन से पाँच वो भी डाल लेंगे। आप चाहो तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च डाल सकते हो। फाइनली हम इसमें आधा कप पानी ऐड करके इसे लिड से कवर कर लेंगे और इसे पकने देते हैं मीडियम फ्लेम पर दस से पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट के बाद जब ये सॉफ्ट और टेंडर हो जाए तो हमें हरा धनिया चॉप करा हुआ ऐड करके इस मटन खीमे की स्टफिंग को थोड़ा सा ठंडा कर लेना है। और फिर उसके बाद हम पराठे बनाने का प्रोसेस शुरू करेंगे। गुंदा हुआ मैदे का आटा लेंगे और इसके हम चार लोई बना लेंगे इस तरह से। अब हम एक लोई लेंगे और इसे मैदे के आटे से डस्ट करके रोलर से इस तरह से रोल कर लेंगे ओवल शेप में।
और फिर हम इसके नीचे की लेयर पर स्लरी लगाएंगे और इसे इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे। फिर हम इसकी ऊपर की लेयर पे मटन कीमा स्प्रेड कर लेंगे। अब हमें क्या करना है कि साइड से इसे इस तरह से फोल्ड कर लेना है एक साइड से, और उसी तरह दूसरी साइड से भी हम इसे ऐसे ही फोल्ड कर लेंगे। और ध्यान रहे आपको फोल्डिंग करते वक्त इसमें स्पेस नहीं छोड़नी चाहिए, वरना इसकी स्टफिंग फ्राई करते वक्त निकल भी सकती है। लोई को हम अच्छे से फोल्ड कर लेंगे और इसे अच्छे से रोल करके अब हम पराठे को गरम तेल में गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा मटन कीमे का paratha कितना ज़बरदस्त बनकर तैयार हो चुका है। ये जितना टेम्पटिंग लग रहा है उतना ही टेस्टी और क्रिस्पी था खाने में। इसी तरह आपको बाकी के भी पराठों को फ्राई कर लेना है। और इस ज़बरदस्त मटन कीमा पराठे को आप खट्टी मीठी चटनी या फिर टोमेटो केचप या फिर पुदीने की चटनी के साथ सर्व कर सकते हो। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने घर वालों को खिलाइए, उन्हें ये mutton keema paratha बहुत पसंद आएगा।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। Stay tuned for next video. Thank you for watching.